तू ही सागए है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा श्री सहजानन्द स्वामी महराज द्वारा कल्यान कारी सिक्षापत्रीनू सर्जन थायू बस्सो बार्ष लोकोमा बस्सो एकवीस आग्णा वचनो आपती आ सिक्षापत्रीनू निश्कुलानन स्वामी औने ब्रह्मानन स्वामी है हिंडी तेमज गुजराती कवितामा रूप आंतर कर्यू त्यारबाद कवी नानालाल अने त्रीबून व्यासे आविचारोंने काव्यमा ढाल्या तो चारण कवी पिंगलशी भाई मेगानन्द भाई गढवी है शिक्षापत्रीने दोहरा मल लखी त्रोन वखत डॉक्टरेट करना गुजरातना हास्य कलाकार डॉक्टर जग्दिश त्रीवेदिये विनम ब्रफावे शिस्ट गुजराती भाषामा मूल सिक्षापत्रीनों पध्यानुवाद पन करियो छे आ सिक्षापत्री उपर एक भाष्य पन लखायू छे जे गुरु परंपरा द्वारा मान्य सिक्षापत्री अर्थ डिपिका भाष्य तरीके उडखायी छे स्वामिनारेन संप्रदायों मा स्त्रियोना सहज स्विकार विशे केटली बाधाओ छे अनेतेनी समाजमा व्यापक चर्चा थती रही छे बैनोनु मोडू न जोवा अंग्यनी मन्यतामा तो आ संप्रदाय खणी बदी ठिकाओनों सामनों करी रहो छे अनेतेना उत्तरमा शिक्षापत्रीमा आउके भाईउ छे तेउ टाकुआमा आवे छे एक सहज जिगनासु तरीके विचारा आवेो के कोईपन धर्मग्रंत के भक्ती साहित्यमा क्यारे जीवने जन्मा आपनारी मातानों अनादर तो होयजने अशके एजिगनासाने कारणे स्वयम सत्य जानवा माटे मुलतह शिक्षापत्रीना बधाज बस्सोने बार श्लोको अने तेना परती तारवेला बस्सो एक्वीस आग्ना वचनोंनों उन्डान थी अभ्यास कर्यो नाना हरीभक्त थी लईने कुठारी स्वामी कक्षाना संतो साथे कुतुहल संवात कर्या पची जे लखेलूं मलिऊं अने तेना कवित तोहरा पध्यानु वादमा पण ते चकास्यूं तेना परती समाजना प्रश्नार्थ ने नानो जवाब आपवानों नंब्र विचार आव्यों छे जे अहीं प्रस्तूत छे। अलबत आ बधा माती महत्तम वचनों मा पोतानु शील जालवी राखवा पर पूरुस्ती जे सावचेती पूर्वक्नु रहन, सहन, पहरन, चलन, आवश्यक छे तेनो स्पस्ट निर्देश छे। आजना अती फोर्वर्ड थवा कुद का लगावता भारत्य समाज ने आ निर्देश वधूपर्ता लागे ने जुन्वानी पन लागे। परन्तु समवत 182 मा लखायल शिक्षा पत्त्री ने समवत 2021 मा उलगिये तो तो आगनाव वधूपर्तिर लागे ने अने हाँ एमा सुच्वायल स्त्री संहीता न जालवी ने आपने तेना परिनामों आजे भोगविज रहा छिये ने लाज, शरम, कुलमर्यादा के स्वग गवरवने नेवे मुकी ने नारीनी जे हालत आजकाल ठै रही छे तेना अपने मुक साक्षी बनी रहा छिये तेथी सिक्षापत्री स्त्रियो औने विद्वास्त्रियो विशे जे सुच्वे छे ते अनू सरणियन नथी तेवु कैवानू कोई कारण जड़तू नथी तेथी उल्टू सवाजना आजना अधपतन ने जूता तो एक आचार सहीता तरीके आग्णा वचनो स्वयम सैयम नो मार्ग चिंदता होई तेवु महले लागे शे स्वामिदारेन संप्रदाईना साधू संतो खासकरीने भगवा वस्त्रधारी पूरुषो ने त्यागी कहवाया चे पूरुषो ने आ त्यागी ओ माटे वदूमा वदू सत्यावीश इसलोको अनै चालीष आग्णा वचनो कही त्यागी ओना त्यागने बडवत्तर बनावानी खातरीकरवमा आवी चे एखास नोध्वाजेवुछे के सत्याविश स्लोकों मां बार्ष्लोकों स्त्रियोथी त्यागी ओए केटली औने केवी दूरी राखवी तेनों चोक्खो निर्देश करे छे अहीं समझे लेऊं पड़े के त्यागी एटले नैश्टिक ब्रह्मचारी एटले के पूर्ण समझ पछी स्विच्छाए संसार क्याग करनार पुरुश के जे अंतह शत्रुने जीतीने परभ्रह्मने पामवा मते छे आ अंतह शत्रु एटले काम, क्रोध, लोब, मान, आदी अहीं जे काम एटले के कामनाने त्यजवानी आवश्यक सरत माटेनी वाद छे तेनी सफरता माटे स्त्री साथेनी त्यागियोनी आचरण संहीता सिक्षाप पत्री स्पष्टता थी औने टू दब पोईंट लखिया पे छे आपनले समझ वाम सरवल पड़े एटले आपने शिस्ट गुजराती पद्य औने तनो सादो अर्थ लोंधिये 155 तेर औने 106 एमायम दर्शावे छे ब्रह्मचारियो ना अले करवो ना उदगार जानी ने जोवू नहीं नारी तरफ लगार करवी सांबलवी नहीं वनिता अंगे वात स्नान कदी करवू नहीं जान नारी हैयात हवे नेश्टिक ब्रह्मचारियो नो विशेश धर्म कहुँछों अमारा आश्रित ब्रह्मचारिये स्त्री नो स्पॉर्ष करवो नहीं स्त्री साथे बोलवू नहीं तथा जानी बूजी ने स्त्रीयो सामे जोवू नहीं ब्रह्मचारी ये स्त्री विश्यनी वातो करवी के सामबढ़वी नहीं तथा जे जग्या मां स्त्रीयों नी आव जाव होई तेवा स्थान मां स्नान वगेरे क्रिया करवी नहीं आटलू भाष्य काफी छे अहीं शिक्षापत्री मां भगवान स्वय मुस्पष्ट कहे छे के बेनोंने दूर नथी राखवाना स्त्रीयों थी त्यागी ओये पोते दूर रहवानू छे वड़ी नारीनू मोडू नज जोवू एम पन कैं खेवायू न थी पन जानी बुजी ने न जोवू एवी आगना छे अरे अडार एकसो ब्यासी मां स्लोक मां तो करुणा मैस्त्री आदर नी शिक्षापत्री आपे छे आफत आवे प्राणनी परनारी के आप नीज अवर रक्षा करो स्पर्षे वडे न पाप अर्थात पोताना के कोई स्त्री ना प्राणनो नाश थाए तेवा संजोगोमा ब्रह्मचारिये स्त्रीने अडीने अथ्वा स्त्री साथे बोलीने पन पोताना अने स्त्रीना नी रक्षा कर गए। तुक मा के हुँ होई तो एंग कहवाई के सिक्षा पत्री ना पहला जिस लोक मा राधा नो भाव पूर्वक उलेक थयों होई ते सिक्षा पत्री स्त्रियों नो आदर कें चुके अनादर तो क्यारे ना करे। रूंडता है तो किसका सहारा।